देश में जब से मोधी सरकार सत्ता में आई है तब ही से मीडिया दो धड़ों में बढ़ गई है एक धड़े पर कॉंग्रेस और तमाम विपक्षी पार्टियों की तारीफ करने के आरोप लगते हैं तो वहीं दूसरे धड़े पर मोधी सरकार और बेज़ेपी की तारीफ करने के आरोप लगते हैं यानि ऐसे समय में जब देश में कुल मिलाकर पत्रकार भी पक्ष विपक्ष वाले हो गई हैं तो भारत की तमाम पत्रकारों को पाकिस्तान से आई एक विडियो जरूर देखनी चाहिए जिसे शेयर करते हुए पत्रकार उमार शंकर को भी कहना पड़ गया कि पत्रकार होने के लिए मजबूत रीड का होना बहुत जरूरी है दरसल इस बात से तो आप भी वाकित है कि नेताओं से लेकर अफसर तक किस तरह से आम जनता को किसी काम के लिए इंतजार करवाते हैं और लोग मजबूरी में इंतजार करते भी हैं लेकिन यही इंतजार पाकिस्तान की मीडिया को इतना बुरा लग गया कि उन्होंने वहां के मंत्रियों को सबक सिखाने की ठानी और फिर जो हुआ वो मिस्साल बन गया सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहे इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि घंटों इंतजार कर रहे पत्रकारों में से एक पत्रकार ये कहते हुए सुनाई दे रहा है कि हम तकरीबन दो घंटे से यां खड़ें जेलम में करप्शन बेताहाशा है लूट मार का बाजार गर्म है तमाम सरकारी अफसरान वेलफेर के नाम पर यहां लूट मार कर रही है लेकिन आपने हमें टाइम नहीं दिया और जलील बहुत किया इसी लिए हम आपका बॉयकॉट कर रही है इतना बोलने के तुरंत बात सभी पत्रकारों ने नेताओं के सामने से अपनी अपनी माइक आईडी हटानी शुरू कर दी किसी दौरान एक नेताजी बोलते हैं बस करो यार लेकिन पत्रकारों ने नेताओं की एक भी नहीं सुनी आप भी देखिए ये विडियो यह वीडियो शेर करते हुए वरिष्ट पत्रकार उमाशंकर सिंग ने लिखा, पत्रकार होने के लिए मजबूत रीड का होना जरूरी है, पाकिस्तान के इस वीडियो की यही नैतिक शिक्षा है, आशुतोर सिंग नाम के यूजर ने लिखा, हाँ, अभी मैं आपके एक मित्र साथी के रिपोर्टिंग देख रहा था, ममता के धर्ने की, वहाँ ऐसी रीड दिखी ही नहीं, जबकि शुबम साहनी नाम के ट्विटर यूजर ने लिखा, चलिए, कम से कम हमारे पडोसी मुल्की मीडिया में इतनी तो सेल्फ रिस्पेक्ट और जिम्मेदारी है, कि वो श पत्रकारों की तो चाटू कारिता पत्रकारिता हो चुकी है। अगर वोट है तो मोदी के नाम पर वोट है, वोट है तो हिंदू होने के नाम पर वोट है, पोलराइजेशन, मोदी, हिंदी भासी, SC ये फैक्टर है, शुबेंदू चले गए कि प्रसांत किशोर चले आए, उसका कोई वो बुद्दा नहीं है। वो मुद्दा ही नहीं, मोदी यहाँ पॉपुलर है, हिंदी भासीयों की एक करोड से ज्यादा वोट है, जलित यहाँ पर 17 परसंट है, और वो पूरी तरह से बीजेपी के साथ ख़़ा है। कि प्रसंट ही है। इसको लोग ने खंगाल कर देखा वह ऐसा क्यों आ रहा है ऐसा इसलिए आ रहा है कि जो वोट करने वाले दस से पंदर पर्चंट लोग है उसमें करीब फूर लोग का ऐसा मानना है कि वह मेजॉरिटी जो है वह आपको हमेशा सुनाई देगा हमेशा कि सरकार बन रहे हैं लेफ्ट का जो आदमी है वह कुछ भी हो बीजेपी आ जाएगी तो हमारे जुकान खुल जाएगी कमसे अभी मम्ता को तो हारना चाहिए एक जो इसका सक्सांति है तो पर्सक्शन की बात हो रही जो लोग हम लोग समझते हैं बाहर जो बंगवल मों नहीं पहले आए थे बीज कदली आज बीजेटी कि ले काम कर रहा है तो कोई ऐसा एरिया नहीं है तो गंगवल का एक जिला तोड़ दे आप ढम जहां पर की भूत मझमूब कादर बीजेटी कम जी है है तो बहुत मझमूप का दर बीजेटी कम ही है OBCs, you are saying all Hindus are voting for BJP. So who is voting for TMC and why are you so confident with BJP? I have said 50% to 55% Hindus are voting for BJP. The major problem which we have to accept is that 20 years there has been blatant effort and everything has been done to appease the minority. Now you can see the politics of a simple philosophy here that the Muslim vote will be. The political ecosystem, the Congress, the left, the right, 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 the right. There is some element which BJP is exploiting. And that element is coming from the blatant misuse of minority politics by some of these parties. So you can't ignore it. Ushanal call to interrupt you. May it please request everyone who is not speaking to switch off their mics. Why is Modi so popular in West Bengal? I mean, is it only because of polarization and that they identify him as, you know, a pro? What is it? Because it's not like they haven't seen, you know, the performance both in central politics and in state politics where BJP has been in favor. So what is it that is drawing West Bengal to him? Exactly. Exactly. Prashant, this is a question. Is it anti-incumbency, it is not a massive economic crisis in Modi's country? No. All right. बन गया है पूरे देश में जो की डिग्री कुड वैरी लेकिन दस परसेंट पंदरफ परसेंट बीस परसेंट परसेंट ऐसे लोग है जिसको मोदी में भगवान दिखता है चाहिए सही दिखे गलत दिखे वह एक अलग बैस का मुद्दा हो सकता है इस्पेसली जो यहां का हम लोग सर्वे कर रहे हैं तो मोदी और ममतार इकोली पॉपुलर विचिज वेरी बिग तिंग मोदी इस वेरी पॉपुलर यहां पे मोदी पॉपुलर इसलिए भी है अब देखिए बेंगॉल ने बीजेपी का स्वाद अभी चखा नहीं है तो वो एक फैक्टर है कि 30 सा नहीं किया वह वाली बात है कि उसको टेस्ट करना चाहते हैं उसको लोग जाकर देखना समझना चाहरे हैं वह एक फैक्टर है मोदी की मीटिंग्स में भीड आ रही है उसका एक कारण यह कि मोबलाइजेशन भी बड़े अस्तर पर होता है प्लस मोदी पॉपुलर भी है इस तरीना मून तरीना मून वारी लाइना मून, भीजप, वीयर इन शने भी ठ hellish कि अवफुल्स अच्छा हृराओ यह ग्ट्ररा जचाट कर दासो हैं ऊे लिए लिटीर अरिद्र मोधी इंवेड हो लो. Is it open? I don't know. I mean, somebody has just tweeted the screenshot on twitter tagging me and other people and saying that we all have declared Narendra Modi's victory investment law. But who has done that? Okay! Listen, there are people in this room. Himanshu Jain? No, Himanshu Jain... somebody else is reporting to Himanshu Jain from this room if you keep an open room if you keep an open room for everybody to join in and listen you can't prevent people from tweeting and these things don't matter anyone can say anything right I mean it doesn't make a difference yeah I know but this is often seen as evidence and one more thing I just needed to needed people to remember was that whatever you see a say on clubhouse is recorded no the clubhouse keeps record